Hello guys, welcome to my channel, my name is Achin and I hope you all are fine So dear boys and girls, आज हम लोग बात करेंगे उत्रांचल इनिवर्सिटी के बारे में मैंने already इस college का full review कर दिया, इस university का full review किया जिसमें मैंने सारे topic cover किया है तो अगर अभी तक आपने उस video को नहीं देखा तो सबसे पहले उस video को देख लो तो आज हम लोग इस video में बात करेंगे individually placement और scholarship के बारे में आप लोग जब भी भी कोई college या university select करते हो तो सबसे पहले देखते हो कि उस college का placement कैसा है और उसमें आप लोग के scholarship मिल रहा है या नहीं मिल रहा है तो आज हम लोग individually इसी topic के उपर में बात करेंगे तो make sure आप लोग इस video को शुरू से लेके last तक देखेगा और अगर अभी तक आपने चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो उत्राचल university आप लोग का दहरादुन इंडिया में है और यह 2013 में बना था और यह एक private university है और अगर कुछ हम लोग इसका ranking का बात करें तो इसका NIRF ranking जो है वो 74 ranked है जो no doubt one of the best है और यह AICT से approved college है तो यह आप लोग एक benefit मिलता है कि AICT से approved है दहरादुन का one of the best university है अब हम लोग अगर next topic बात करते कि आप लोग इसमें कौन-कौन से course कर सकते हो तो आप लोग इसमें BTEC कर सकते हो, MBA कर सकते हो, BBA कर सकते हो, BCA कर सकते हो BICOM के course कर सकते हो, BFARMA कर सकते हो, BAC honors कर सकते हो और अगर हम लोग इसका BTEC का fee का बात करें, तो first year का आपका जब फी होगा 1.49 lakh होगा तो यह आप लोग का BTEC का fee है, और course वाईस अगर आप लोग फी जानना है कि इस course का कितना fee होगा तो नीचे inquiry number देगा है, वहाँ से inquiry कर लीजे और यहां से भी बहुत सारे बच्चे, गार्जन, कन्फीज होगे होंगे कि इसका fee बहुत जादा है तो आप लोग कन्फीज नहीं होना है, इसलिए हम लोग लाएं scholarship जिसमें आप लोग का tuition fee में 100% तक scholarship मिलेगा जो मैं वीडियो के last में बता हूँगा, अब हम लोग अपने main topic में आ जाते हैं, इस placement के बारे में जी हाँ, आप लोग अगर किसी भी university या college में admission लेत हो, तो सबसे पहले देखते हो कि उस college का placement क्या है average placement क्या है, highest placement क्या है, उसमें आप लोग कितना opportunities मिलेगा अगर company visit करेगी, तभी आप लोग को opportunities मिलेगा, तो हम लोग उसी के बार में बात करेंगे, यहाँ के placement के बार में अगर हम लोग पहले बात करें, कि आप लोग का उतरान चले university का, previous year का placement क्या था, तो देखो यहाँ का highest package गया था, वो बहुत जादा गया था, 1.18 crore का गया थ जो आप लोग top IITs and IITs college में जो placement देखो, यहाँ पर वो package आप लोग को दीख रहा होगा, 1.18 crore का, लेकिन सबसे important होता है कि यहाँ पर company visit कर रही है, नहीं कर रही है, because अगर company visit करीगी, तभी आप लोग को opportunities मिलेगा, कि और भी जादा package को आप hire कर सको, उठा सको, तो बहुत सारी जो company है, previous year में यहाँ पर visit की थी, 450 plus company जो है, यहाँ पर on campus विजिट की थी, उसमें आप लोग का बहुत सार वीपरो हो गया, एसेंचर हो गया, और भी बहुत Microsoft Google, इस सारी company जो है, यहाँ पर visit की थी, तो चाहिए आप core के हो, या non core के हो, आप लोग को दोनों त आप से benefit मिलेगा, और अगर हम लोग उसके दूसरा बात हम लोग कर लेते हैं, scholarship के बारे में, तो बहुत सारी जो बच्चे हैं, guardian हैं, उनको चाहिए होता है scholarship, तो हम लोग scholarship का बात करेंगे, तो देखो scholarship का कुछ criteria जो आप लोग को fulfill करना पड़ेगा, तो उस criteria को अगर आप करते हो, तभी आप लोग को यहां से scholarship मिलेगा, वो भी up to 100% तक आपके scholarship मिलेगा, आपके tuition fee में, तो scholarship अगर आप लोग को जाना कि आप लोग का criteria क्या scholarship का, तो नीचे inquiry number देगा है, वहां से आप लोग inquiry कर सकते हो, और वहां से आप लोग को phone calls में, बताया जागा कि आप जल्दी से है न, आप लोग call कर लो और वहां से inquiry करो, तो सबसे पहले आप लोग inquiry करो कि यह university कैसा है, कोई भी doubt हो, उतरा आचल university के regarding, कोई भी doubt हो कि यह कैसा होगा, यह कैसा, एक्सेक्ट रहा, silly से भी doubt हो, तो आप लोग उसको doubt को clear करो, because आप लोग चार सल यहां पर invest कर र है, यहां पर आप लोग को scholarship भी मिल रहा है, तो आप लोग को नीचे में registration का link भी दिया गया, वहां से आप लोग registration भी कर सकते हो,